प्लस टू क्लास आज आपका टॉपिक है थर्ड यून उसमें क्या पढ़ना शारीरिक शिक्षा में व्यवसाय व खेल या पुरस्कार occupations and sport award in a physical education यानी कि शारीरिक शिक्षा है, उसका व्यवसाय में क्या कार्य है, वह खेल और पुरस्कार के लिए से किस तरह से संबंधित है और खेल और पुरस्कार शारीरिक शिक्षा से किस तरह संबंधित है। शारीरिक शिक्षा क्या है, भारत में आरंभ, उनका आरंभ कैसे organise of the physical education in India. India में, भारत में Physical Education की स्टार्टिंग ऑर्गेनाइज यानी संस्थापना कैसे हुई? 1920 ईस्वी के पश्चात शारीरिक शिक्षा के स्कूल जो थे, पाठ्यक्रम का एक अंग थे। उस समय क्या है, शारीरिक शिक्षा का प्रशिक्षण देना या दायित्व देना एक सैनिक अथवा एक कुशल जिम्नास्टिक का होता था। यानी जो कि शारीरिक शिक्षा में एक्सपर्ट होते थे, ये उनका कार्य होता था। जो बच्चों को अनुशासन में रहना, उनकी गतिविधियों को संपूर्ण रखना उत्साहित करते थे। जो क्या थे, टीचर्स जो थे शारीरिक शिक्षा के, वो बच्चों को प्रशिक्षण देने में, उत्साहित करने में उन्हें सफल भूमिका निभाते थे। और शारीरिक शिक्षा का क्या है, वहाँ पर अध्यापक नहीं होते थे। शारीरिक शिक्षा के विषय का शिक्षण के लिए अध्यापक की वहाँ उस टाइम कमी थी। और फिर क्या हुआ, नाइनटीन ट्वेंटी में जब बच्चे स्कूल जाना शुरू करे, शिक्षा आरंभ की, तब वहाँ पे नाइनटीन ट्वेंटी में या वाई एम सी ए यानी इंस्प्लांड इंस्प्लांड और मद्रास शारीरिक शिक्षा से आरंभ की गई। इसमें क्या है, भारत के हैरी करो बाक यानी एच सी बक ने लिखा है, उसमें भारत शिक्षा के पितामह माना जाता है, यानी एच सी बुक ने लिखा हुआ है, ये भारत के पितामह, शारीरिक शिक्षा के पितामह माने जाते हैं। तो इसमें सारी बातें क्या है, शारीरिक शिक्षा से जुड़ी हुई हैं। जो पहले जो टीचिंग थी वो किस प्रकार की थी, शारीरिक शिक्षा में क्या-क्या कार्य किए गए हैं और किस प्रकार के विद्यालय और कहाँ-कहाँ विद्यालयों का निर्माण किया गया। नेक्स्ट है, और ये है इनमें से मेन कॉलेज जो कि है, इसमें क्या ऐसे ऐसे संस्थापक थे, संस्थाएँ थी जो शारीरिक शिक्षा की सर्टिफिकेट्स और कोर्स या डिग्री डिप्लोमा आदि वगैरह या कोर्स करवाए जाते थे। जिनमें मेन ऐसे स्कूल थे, कॉलेजेस थे, जैसे कि लाहौर में जैसे पार्क माउंटेसरी पार्क था लाहौर का, वहाँ पर स्वतंत्र उपरांति क्या है, शारीरिक शिक्षा के अध्ययन करवाए जाते थे। उनके केंद्रीय मुख्य थे शिमला, छः मास का कोर्स आरंभ हुआ। फिर वहाँ पर जिस प्रकार मतलब शारीरिक शिक्षा की स्टार्टिंग किस प्रकार हुई, ऑर्गेनाइजेशन था, तो धीरे धीरे यह क्या हुआ, शारीरिक शिक्षा का हर प्रकार से विस्तार होने लगा। हर एक स्कूल और कॉलेजेस में किस प्रकार के कोर्स करवाए जाने लगे। सिक्स मंथ हो गया या साल का हो गया या तीन साल का हो गया, या अलग अलग जगहों पर निर्माण होने लगे। और यह कॉलेजेस, कॉलेज में क्या है, बी बी पी एड यानी बी पी एड शारीरिक शिक्षा का कॉलेज था, जहाँ पर तीन वर्ष का कोर्स शुरू करवाया गया था।
यहाँ यहाँ जो, यहाँ पी एस, यहाँ डॉक्टर पी एस जोसफ का कॉलेज का प्रथम प्रिंसिपल रहे हैं। यहाँ पर यूनिवर्सिटी तो जी थी, वहाँ पर डी एस प्रिंसिपल थे, वो प्रथम रहे हैं। यूनिवर्सिटी तथा कॉलेज विद्यार्थियों की शारीरिक शिक्षा और विषयों का संबंध व्यवसायिक शिक्षा प्रदान करता था। यानी जो शारीरिक शिक्षा थी वो क्या था, कॉलेजेस और स्कूलों में शारीरिक शिक्षा का एक व्यवसाय के साथ संबंध रखती थी, जो कि उनके व्यवसाय के लिए उत्तीर्ण थी। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जिस प्रकार स्कूल और कॉलेजेस में अध्यापक के बनाए गए कोर्स, यानी एलिजिबिलिटी उनकी कहाँ तक थी, कोर्सों की जो अध्यापक पढ़ाते थे उनकी एलिजिबिलिटी कहाँ तक थी स्कूल्स में और कॉलेजेस में। तो यहाँ है eligibility of the course, course of for school और टीचर्स, मतलब कॉलेजेस टीचर्स की कहाँ तक सीमित थे। B P Ed, D P Ed, D P Ed का कोर्स क्या था, उसमें मेन जो बात थी उनके सर्टिफिकेट थे वो C P Ed, C P Ed के नाम से अंतर्गत होती थी। यहाँ मैट्रिक के उपरांत एक वर्ष की परीक्षा का था, जब यहाँ कोई कोई कोर्स जो श्रेणी थी उसके पश्चात दो वर्ष कराए जाते थे और इसमें अब नाम बदलकर उसका नाम रख दिया डी पी एड, यानी पहले सी पी एड था जिसका नाम था कोर्स करवाने का। नेक्स्ट कोर्स में बता दिया कि उसका चेंज करके नाम रखा गया डी पी एड। तो यहाँ पर कोर्स की क्या है एलिजिबिलिटी, एडमिशन कैसे होती थी, प्रवेश की योग्यता क्या थी उनकी, इनमें योग्यता थी विद्यार्थियों के लिए मान्यता कैसे थी, इसमें स्ट्रीम पहले से संबंधित बोर्ड की परीक्षाएँ देनी पड़ती थी, स्ट्रीम क्या थी, बारहवीं में उत्तीर्ण होना चाहिए, वह प्रवेश लेने के लिए शरीर विद्यार्थी शारीरिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए, मतलब कि वह बीमार ना हो और स्वस्थ हो, इसीलिए वह इस संस्थाओं की, की ओर से लिए जाने वाले शारीरिक योग्यता संबंधित टेस्ट पास करना अनिवार्य था। यानी जो संस्था टारगेट रखती थी टेस्ट लेने का तो उन्हें क्लियर करना बहुत ज़रूरी था। नेक्स्ट पॉइंट है बीपी एड। बीपी एड का इंटीग्रेट कोर्स क्या था? बीपी एड का इंटीग्रेट कोर्स था कि भारत की शारीरिक संबंधित college education universities bachelor of शिक्षा चार वर्ष की करवाई जा रही थी। फिर ये क्या हुआ, तीन वर्ष की करवा दी गई और फिर बैचलर ऑफ शिक्षा की तीन वर्ष का कोर्स था। तीन वर्ष के बाद क्या है, राष्ट्रीय अध्यापक परिषद एन सी टी ई, जो कि है यहाँ जो ये पाठ्यक्रम बनाने वाली एक संस्था है एन सी टी ई, है ना, इसके मान्यता से रद्द करने के उपरांत अब ये कोर्स चार वर्ष का कर दिया गया। जहाँ पहले ये चार वर्ष का था वहाँ तीन वर्ष किया गया, और जहाँ बैचलर ऑफ शिक्षा में ये तीन वर्ष का था वहाँ पर यह कोर्स रद्द करके उन्हें उपरांत चार वर्ष का किया गया। और विद्यार्थी और शारीरिक शिक्षा तथा खेल बेसिक कौशल के विषय का ज्ञान जानकारी देती थी। नेक्स्ट है इसमें एलिजिबिलिटी कैसी है, प्रवेश लेने के लिए एलिजिबिलिटी कैसी होनी चाहिए, यानी जिन्होंने डी पी एड की डिग्री कोर्स प्राप्त की उसकी एलिजिबिलिटी कैसी होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है।